दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के विरोध में आम आदमी पार्टी ने रविवार को देश भर में सामूहिक उपवास किया। प्रदेश की राजधानी शिमला में भी आम आदमी पार्टी ने सीटीओ चौक पर उपवास के रूप में धरना प्रदर्शन किया। आम आदमी पार्टी का आरोप है कि बीजेपी की केंद्र सरकार लोकसभा चुनाव को जीतने के लिए विपक्षी दलों के नेताओं पर झूठे आरोप लगाकर उन्हें जेल में बंद करने का काम कर रही है। आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सुरजीत ठाकुर ने कहा कि आम आदमी पार्टी आज देश भर में दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल के समर्थन में और मोदी सरकार के विरोध में एक दिवसीय उपवास कार्यक्रम चला रही है। उन्होंने कहा कि दिल्ली और पूरे देश की जनता अरविंद केजरीवाल के साथ खड़ी है। प्रधानमंत्री मोदी उन्हें चाहे जेल में डाले या बाहर रखे, केजरीवाल अपना काम करते रहेंगे। सुरजीत ठाकुर ने कहा कि आम आदमी पार्टी के नेताओं को झूठे आरोप में जेल में डाला जा रहा है। केंद्र सरकार अरविंद केजरीवाल से डरी हुई है। लोकसभा चुनाव को किसी भी हालत में जीतने के लिए इस प्रकार के हथकंडे बीजेपी की सरकार के द्वारा अपनाए जा रहे हैं। देश में जो भी जनता के लिए बेहतरीन काम कर रहा है, उसे सलाखों के पीछे डालने का काम यह सरकार कर रही है।
ये हमारी आज की पार्टी की ओर से नेशनल कॉल है। आज पूरे देश में आम आदमी पार्टी के सपोर्टर, शुभचिंतक सभी उपवास में बैठे हैं और ये उपवास के तौर पर अरविंद केजरीवाल जी को आज आशीर्वाद दे रही है जनता, हिंदुस्तान की जनता दे रही है कि भी आप जेल में रहो चाहे बाहर रहो। दिल्ली को आपने पिछले दस साल में बहुत बढ़िया सुशासन दिया है, वही उसी तरह से उसी तर्ज पे आप आगे भी दोगे और आप भी देते रहो। आपको मोदी जी जेल में रखे या बाहर रखे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर हिंदुस्तान की, दिल्ली की ही नहीं केवल हिंदुस्तान की जनता उनके साथ खड़ी है। इसी तौर पे आज ये उपवास किया जा रहा है और हिंदू हिमाचल प्रदेश के शिमला से ही नहीं केवल ये अलग अलग जगहों से भी प्रोग्राम आज उपवास का, सामूहिक उपवास का है। जैसे सोलन है, मंडी है, हमारा चंबा है, कुल्लू है, मनाली है, लाहौल स्पीति है, अलग अलग जगहों में जो है ये उपवास का आयोजन किया गया है। देखिए, सबसे पहले हमें बीजेपी की क्रोनोलॉजी को समझना होगा। ये कोई भी आरोप लगा देता है और ये किसी भी नेता को विपक्ष के जेल में डाल देते हैं और आरोप लगाते हैं कि जी ये भ्रष्टाचारी है। वैसे तो आरोप हम भी लगा देते हैं, मैं भी बोल देता हूँ कि मोदी जी को जो है मैंने पंद्रह लाख रुपए दिए हैं, उन्होंने मुझे पंद्रह लाख देने थे वो नहीं दिए, पर मैं मैंने उनको दिए हैं। पर इसी भ्रष्टाचार पे और इस लेवल पे कोई भी आरोप लगा देगा। कोई दो दो दरोगा मान के चलते हैं कि दिल्ली से या उनके पास घर पे चले जाएंगे, उनको समन काट देंगे। जहाँ जहाँ पे भी विपक्ष की सरकारें हैं, जैसे वेस्ट बंगाल में ममता दीदी की है, वहाँ से अगर दो दरोगा आ जाए और एक समन काट दें और फिर ये जेल में इनको भेज दें, तो क्या ये भी इस्तीफ़ा दे देंगे? तो ये सारी चीज़ें क्या है कि मैनिपुलेशन है, मैनिपुलेट हो रहा है सारा सिस्टम। और इनका सीधा मकसद है कि 2024 में इनको हर हालत में रिपीट होना है। अगर इन्हें कोई अच्छे काम किए होते तो काम के बल पे ये वोट मांगते, जनता इनको सपोर्ट करती, इनको वोट देती, पर ये सिर्फ और सिर्फ विपक्ष की आवाज़ को दबाने के लिए ये सारे कारनामे कर रहे हैं और तथाकथित घोटालों में हमारे नेताओं को जेल में डाल रहे हैं।
News desk N1Live.